The Power of Less The book The Power of Less Leo Babota के Predictive Minimalism के Idea को Introduce करती है उनकी अपरोच मेंली Long Term Changes के लिए अच्छी Habits को Develop करने पर जोड देती है दोस्तों इस किताब के author है Leo Babota जो एक popular blogger है Time Magazine ने उनने दुनिया के top 25 सबसे प्रभावशाली bloggers में से एक माना है अगर आप effectively यानी प्रभावशाली तरीके से काम करना चाहते हैं तो अपने आपको जरूरी चीजों के आसपास रखेए हाँ दोस्तों अगर आप effectively यानी प्रभावशाली तरीके से काम करना चाहते हैं तो अपने आपको जरूरी चीजों के आसपास रखेए दोस्तों आज के दुनिया में हम पहले से कही जादा चीजों को प्रिड्यूस कर रहे हैं और उनका इस्तमाल भी कर रहे हैं दिन बदिन हम पर इंफिमेशन की बंबारी होती है हमें दरजनों, सैक्डों, इमेल्स और फोन कॉल्स आते रहते हैं जो कि हमें कुछ न कुछ खरीदने, यूज करने के लिए उकसाते हैं हमें से जातर लोग अपनी एनरजी को जरूरी और गैर जरूरी चीजों में अंतर किये बिना ही सभी कामों में और हर जगे लगा देते हैं productivity techniques इस तरीके से हमारी help करने के लिए design की गई है ताकि हम हर दिन possibly हर चीज को कर सकें लेकिन बहुत कुछ होने और बहुत कुछ करने में बहुत अंतर होता है दोस्तों जातर time लोगों के पास करने के लिए बहुत कुछ होता है लेकिन आखिर में देखा जाता है कि वो उनमें से जातर फालतू काम ही करते हैं तो इससे बचने के लिए हमको हमारी कुछ limit सेट करनी होगी और खुद को जरूरी कामों को ही करने के लिए push करना होगा और खुद को जरूरी चीजों पर ही focus करके हम कम efforts में ही खुद को बड़ा कुछ हासिल करने के लिए manage कर पाएंगे जो लोग खुद को limit करके चलते हैं वो आगे जाकर सीखते हैं कि life के हर areas में कैसे important चीजों पर ही concentrate किया जाता है दिन में कुछ ही कम चीजों पर focus करके जरूरी बातों और कामों को अच्छे से किया जा सकता है दिन में 20 projects पर काम करने के बजाए कुछ ही important projects पर अपने focus को limited करने से हम उन कुछ जरूरी चीजों को जल्दी और successful कर पाएंगे दोस्तों तो खुद को उन important कामों में push करके हमें आगे भढ़ते रहने में help ही होगी अपनी priorities को जीए अपने decisions के प्रती clear रहिए हाँ दोस्तों अपनी priorities को जीए और अपने decisions के प्रती clear रहिए आए इस point को detail में कुछ examples के साथ समझते हैं restrictions यानि दाइरों के बिना जीना ठीक पैसा ही है जैसे की credit limit के बिना shopping करना क्योंकि last में हम तो सिर्फ एक ही चीज़ पर focus करना होता है और वो होता है budget खुद को limit में रखना हमें अपनी energy को life में सिर्फ और सिर्फ important चीज़ों पर ही बनाये रखता है दूसरे शब्दों में कहें तो हम फाल्तो की और बेफिजूल की बातों पर अपना वक्त और energy करने से बच सकते हैं या मतलब यह नहीं है दोस्तों कि हम खुद को बाम दे इसकी बजाए सिर्फ हमें खुद के लिए कुछ limitation सेट करनी है ताकि हम हमारे free time को important चीज़ों पर ही लगा सके और फाल्तों के कामों से बच सके फाल्तों के project से अपना ध्यान हटा कर अपना free time हम अपनों के साथ बिताएं तो धर्म के लिए अगर आपकी family आपकी top priority है तो आपको बेफिजूल की बातों पर और कामों पर अपना वक्त बरबाग ना करके अपने बच्चों के साथ को time बिताना चाहिए इसका यह भी मतलब है कि हमको यह भी पक्का करना होगा कि लोग यह समझें कि हमारा time limited है और हमारी priorities बहुत ही clear है इस तरह से हमारे आसपास के लोग भी हमें तवज्जू दे पाएंगे और हमारा time बरबाद नहीं करेंगे जो लोग दूसरों को ना बूलना सीक जाते हैं वो असल में उनको ignore नहीं करते हैं यह आप समझेगा बलकि वे अपने आसपास के लोगों से respect पाते हैं क्योंकि वह यह जान जाते हैं कि हम फाल्टू की बाते नहीं करते हैं और हर छोटी छोटी बातों पर गप्शप करना हमें फाल्टू लगता है तो ऐसे हम priority देना सीख जाते हैं दोस्तों ना कहिए और लोगों को ना कहिए दोस्तों ना कहने के आदद डालिए और लोगों को साफ साफ अपनी priorities के बारे में बता दीजिए अगर आप अपनी life को change करना चाहते हैं तो अपनी habits को बिदलिए अगर आफ ओगा और डेबलिब करना सीखना होगा और यह तभी समझझा है जब आप अपने work को एक ही time पर एक ही जगे पर limit ना करें अगर आप daily एक नई habit बनाने का focus रखते हैं तो वह आपका second nature बन जाएगा दोस्तों आपका motivation दूर नहीं हो जाए इसे पक्का करने के लिए आपका अपने plans को दूसरों को बताना होगा ideally आपको किसी ऐसे person के साथ अपने plans को share करना चाहिए जो खुद भी नई habits बनाने को crazy हो ताकि आप एक दूसरे को अपने plans के लिए motivate कर सकें जब आपका अपना एक group बन जाता है यानि एक audience जो आपके actions पर नज़र रखे उसको track करें तो आपके अपने plans और goals से जल्द ही भुटकने के chances बहुत ही कम होते है और अगर आप खुद को daily अपनी progress को लिखने के लिए push करते हैं तो शायद आपकी नई habits दिन बदिन निखरती जाती है दोश्तों ऐसा करते वक्त आप अपने लिए हासिल किये जा सकने वाले goals को set कीजिए लेकिन goals को इतना simple रखिए ताकि आप उनको easily हासिल कर पाएं ऐसा करने से आप अपने goals के प्रति भी motivate नहीं हो पाएंगे habits जो लोगों की life में positive change लाती है उन्हें कुछ इस तरीके से होना चाहिए दोश्तों आइए इसको समझते हैं अपनी habits को धीरे-धीरे लेकिन पक्के तर से तयार करिये हमें इसे बहुत से लोग छोटी शुरुआत करने की बजाये पहले ही दिन से अपने में बड़ा बतलाव लाना चाहता है। इसका result यह होता है कि हम इसमें नाकाम हो जाता है, हम frustrated हो जाता है। इसी वज़े से एक positive change के लिए आपका हर एक plan पेल होता चला जाता है। लेकिन यह इस तरीके से नहीं होना चाहिए, habits को create करने के लिए consistency यानि regularity होने चाहिए। और आप छूटी छूटी शुरुवात करके और धीरे धीरे अपने goals की तरफ भढ़कर consistency को हासल कर सकते हैं। अगर आप एक नई habit को पाना चाहते हैं, तो जितनी छूटी आप शुरुवात करेंगे, उतना ही आपके success होने के chances जादा होंगी। क्योंकि जैसे कि पहले बताया जा चुका है कि fail होने के जादा chances होते हैं, तो हम जादा demotivate होते हैं, और यही चीज हमें हमारे plan से दूर कर देती हैं, और लक्षे से हमें भटका देती हैं। अगर आप एक ही वक्त पर एक हैबिट बनाने पर focus करते हैं, तो success होने के chances बहुत जादा होते हैं। और आप ठक कर हार ना जाएं, इसके लिए जरूरी है कि छोटी छोटी steps में आप काम करें। अगर आप एक नई हैबिट बनाना चाह रहे हैं, जैसे कि मान लीजे कि आप डेली exercise करना चाहते हैं, तो शुरुआत में हर दिन 5 minutes exercise करने से start कर सकते हैं। इसमें कोई बुराई या शरम वाली बात नहीं है दोस्तों। अपर ओल ये 5 minutes का काम तो आप जरूर ही कर सकेंगे, आप इसमें हारेंगे नहीं। तो इस technique का use करके आप छोड़े-छोड़े moments को experience करके लगाता और progress करके एक दन success जरूर हासल कर पाएं। habits किसी भी change के center point में होती है दोस्तों। और consistency किसी भी नई habit को create करने का secret होती है। इसको समझेगा दोस्तों। एक वक्त पर एक ही success पर focus करें, goals, sub-goals, projects और tasks के बारे में सूचिए। हाँ दोस्तों, एक वक्त पर एक ही success पर focus करें, goals, sub-goals, projects और tasks के बारे में सूचिए। आए इस point को detail में समझते हैं। goals को set करना easy है, जबकि उनको हासल करना उतना ही hard है। हमें इसके लिए energy, focus और motivation चाहिए जो कि हमारे पास पहले से ही limited है। तो इसलिए हमें जादा हासल करने के लिए एक ही वक्त पर एक ही goal पर अपनी energy को focus करना होगा। मान लीजे कि आपका कोई goal है जो six से twelve months में हासल किया जा सकता है। तो उस एक particular goal पर अपनी energy को लगाना समझदारी होगी। आपके main goal को हासल करने का easy step यह भी होता है। कि आप उस main goal को कई छोटे-छोटे sub goals में divide कर सकते हैं। जिने की कम टाइम में हासल किया जा सकता है। उभारन के लिए जिससे कि आप एक week में उस चीज को achieve कर सकें। तो इस तरीके से उन सब goals को एक-एक week में हासल करके आप अपने main goal को हासल करने के बहुत करीब आ सकेंगे। फिर अपने actual work से related अपने project को टै कर लिजे दोस्तों। आप किसी project के end में क्या हासल करेंगे। इसका solid status define कर लिजे। तो इस status को हासल करने की रहा में कुछ ऐसे छोटे-छोटे goals को define करिए जो easily हासल हो सके। आइडिली ऐसे छोटे-छोटे task जो 30 minutes में हासल हो सके। आप अपने project को guarantee के साथ finish कर सके। उसके लिए आपको एक ही वक्त में बहुत से काम नहीं करने चाहिए दोस्तों। एक ही साथ तीन project से जादा अपने हाथ में ला लीजिए और जब तक ये तीन project खत्म ना हो जाए तब तक कोई भी नया project अपने हाथ में लखने दोस्तों। चितना जादा ये project आपके goal से related होंगे उतना ही आपके लिए better रहेगा। एकदम focused रहिए वरतमान में जीना चालू करिए और हर एक task पर fully concentrate करिए आ दोस्तों। focus ही आपका सबसे important tool है अपने task को करते हुए जरूरी और main task पर ही focus रखिए दोस्तों। जो आप बहुत सारे task कर रहे हैं तो उसमें जरूरी और main task पर ही focus करिए इसका सबसे effective तरीका ये है कि अपने दिन की शुरुआत सबसे important task से शुरू करिए फिर दूसरे जरूरी task पर आ जाईए और इसी तरीके से आगे भड़िए एक task पर काम करते हुए सिर्फ उसी पर ही पूरी तरीके से concentrate करना चानू कर दीजिए multitasking और हर टाइम रुकावटे पैदा होना आपको inefficient यानि नकाबल बनाता है दोस्तों अगर आप रुकावटों से विचलित हो जाएंगे तो एक पल के लिए ठहरिये और पॉस कीजिए एक घहरी सांस लीजिए और एक ही activity पर पूरी तरीके से अपना ध्रान लगा देजिए सभी तरीकों की रुकावटों और इधर-इधर के विचारों से विचलित होने से बचने के लिए अपने पास हर वक्त एक paper या note book रखेंगे इस तरीके से आप अपने mind में आने वाले ideas को note कर सकेंगे और फिर से अपने काम पर focus कर पाएंगे हर एक task पर पूरी तरीके से focus करने के लिए यह जरूरी है कि आप पूरी तरीके से वर्तमान यानि मौजूदा पल में जीना चालू करिए और अपना ध्यान future के बारे में लगाने के बजाए present में लगाएंगे तो कि ऐसा करके आप खुश रह पाएंगे और काम पर पूरी त सादा focus करने की जरूरत है जब हम खाना था रहे होते हैं तो कुछ और ना पर जब हम exercise कर रहे होते हैं तो सिर्फ exercise ही करें और कुछ भी और ना पर हमें एक ही वक्त पर एक ही activity पर focus करने की practice करने चाहिए इस तरीके का concentration एक तरीके का meditation होता है और यह हमें हमारे आज में जीने और उसे enjoy करने में help करता है अपने दिन की शुरुआत हमेशा सबसे important task के साथ कीजिए आईए इसको समझते हैं हम project नहीं करते हैं हम task करते हैं और ऐसा effectively करने के लिए हमें एक ही time पर एक ही task को करने पर concentrate करना होगा multitasking काम नहीं आती है इसके में procrastinating और multitasking को avoid करने के लिए आपके task छोटे हो ताकि आप उन्हें जल्दी ही लिपटाने जैसे की कोई ऐसा task जो आदे घंटे में पूरा हो जाए हमेशा हम बड़े task उठाते हैं हमेशा हम बड़े task उठाते हैं और उनकी शुरुआत में ही रुक define किया जाना चाहिए most important task को define किया जाना चाहिए और ये टै करना होगा कि most important task कौन सा है ताकि आप सुबह उठकर सबसे जरूरी task को सबसे पहले उपा सके आप यह पक्का कर सकें कि आपका हर कदम आपके goal को पाने की तरफ जाए तर भले ही आप दिन भर कुछ भी करें दोस्त most important task को जतना हो सके आपके goals के एकदम नजदीक सेट करके रखिये दोस्तों और वह है आपको उनको हासल करने के और करीब ले जाए आपको अपने दिन के daily M.I.T.s को इतनी होश्यारी से define करना होगा ताकि आप उनको सुदह उठते ही सबसे पहले करें इमेल्स पर बिताए गए अपने time को कम करके अपनी efficiency को बढ़ाईए आइए इसको समझते है जैसे कि बहुत से लोगों के साथ होता है आप भी शायद अपना काफी वक्त emails पढ़ने और लिखने में बिताते हैं दोस्तों लेकिन इसका आपके goals को हासली करने से कोई लेना दे होगा यहने का मतलब यह होता है कि आप emails पर बिताए गए अपने time को minimize कीजिए दोस्तों इसी भी प्रोग्राम के तहर्त आप अपने सभी email addresses के inbox को reduce करना शुरू कर दीजिए और जैसे ही आप inbox को read कर ले उसे खाली करते चले जाएगे यहां आगे कुछ ऐसी tips दी गई है जो कि आपको emails को check करने में time waste करने से बचाने में help कर सकती है अपने लिए कुछ boundary set कीजिए जैसे कि आप दिन में सिर्फ दो वक्त ही अपना email check करिए जब भी आप कोई productive काम कर रहे हो उस दौरान email को नहीं पढ़िए इसकी बजाए अपने free time या lunch time में उनको read करिए दोस्तों सफ जब आप inbox देखना चाहें उसी वक्त उसको देखिए अपनी priorities को सेट करिए ना कि sender की priorities को settings में जाकर फॉरण बेवजय के और meaningless incoming emails के flow को कम कीजिए जैसे कि forward किये गए और joke emails filters को सेट करके कुछ खास ही sender के email को चुना एक ऐसा folder setup करिए जिसमें आप गैर जरूरी चीजों को रख सके ताकि उनको week के last को पढ़ा जा सके या send किया जा सके एक और खास बात यह है दोस्तों कि अपने inbox को to do list की तरह इस्तिमान मत करिए एक बार जब आप email को read कर लें आपके messages के लिए usually तीन sentences ही काफी है और उनको short रखके आप अपने वक्त को भी बचा सकते हैं तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको ये किताब पसंद आई होगी तो अंत में हम कुछ main points आपके सामने repeat करते हैं पहला खुद को limits में रखना हमें अपनी energy को life में सिर्फ और सिर्फ important चीज़ों पर ही बनाये रखता हैं दूसरे शब्दों में कहें तो हम फालतू की और बेफिजू की बातों पर अपना वक्त और energy waste करने से बच सकते हैं दूसरा point अगर आप अपने life को change करना चाहते हैं तो अपनी habits को बज़गे दूसरे साथ ही goals को इतना simple रखिए ताकि आप उनको easily करता हैं ऐसा करने से आप अपने goals के परतीख demotivate नहीं हो पाएं तीसरा point हमें अपने आज पर जादा सादा focus करने की ज़रूत होती है हर एक task पर पूरी तरीके से focus करने के लिए यह ज़रूरी है कि आप पूरी तरीके से बरतमान यानि मौजूदापल में जीए और अपना ध्यान future के बारे में लगाने के वज़ाए present में लगाएं क्योंकि ऐसा करके आप खुश रह पाएंगे और काम पर पूरी तरीके से ध्यान लगा पाएंगे दोस्ते इमेल के से भी notification को off कर दीजे और सिर्फ जब आप inbox देखना चाहते हैं उसी वक्त इसको करिए शॉर्ट इमेल इतना भी उतना ही जरूरी है आपके message के लिए usually तीन sentences ही काती है और उनको शॉर्ट रखके आप अपने वक्त को बचा सकते हैं तो दोस्तों अंत्वे मैं आपसे यही कहूँगा कि less is more यानि कम करना ही जादा हासल करना है जरूरी चीजों पर ही focus करके हम कम efforts में ही अपने goals को हासल कर सकते हैं और एक जिन्दा दिल, खुशहाल life के लिए खुद को मंचा ही flexibility दे सकते हैं धन्यवाद इस किताब को खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के description में दिये गए link पर click करके आप इस book को खरीद सकते हैं दोस्तों हम हमेशा से चाहते हैं कि आप अपना best version बने और सफलता और खुशी अपनी जिन्दकी में दौनों हसल करें अधिक से अधिक लोगों की जिन्दकी में आप अपने talent से positive change लाने में उनकी मदद करें इसी effort के चलते उडान NGO चैनल पर हम दुनिया की सर्वश्रेष्ट किताबों की summary सरल और आसान भाशा में डाल रहे हैं दोस्तों हमारी अधिक से अधिक summary सुनें और उन्हें अपने जीवन में लगाएं अपना feedback comment box में डालते रहें और अगर आपको हमारी कोई भी summary पसंद आती है तो उसे अपने जानकारों के साथ अवश्य शेयर करें दोस्तों आप हमारी summary इसको किताबी कीड़े app पर भी सुन सकते हैं दोस्तों हो सकता है कि आप अपने जीवन में काफी सफल हो या सफल बनने के लिए भरपूर प्रियास कर रहे हो मगर कुछ अनजाने कारोणों से आप अपने और अपने गोल्स के बीच कुछ challenge महसूस कर रहे हैं कुछ blocks महसूस कर रहे हैं तो मैं आदि गुरुदास आपकी इसमें personally मदद कर सकता हूँ दोस्तों one-on-one coaching session लेके तो दोस्तों यदि आप अपने लिए personal coaching session book करवाना चाहते हैं या मुझसे executive coaching लेना चाहते हैं अपनी organization के लिए कोई coaching session लेना चाहते हैं तो आप मुझसे संपर कर सकते हैं आप मुझे 9829644744 या 9024023331 पर संपर कर सकते हैं आप हमें numbers पर whatsapp भी कर सकते हैं दोस्तों हमारे counselors आप से संपर करेंगे धनिवाल